नमस्कार, अरिथमेटिक के छठे लेक्चर में आपका स्वागत है। पीछे के लेक्चर्स में हमने एडिशन और सब्ट्रैक्शन को पूरी डिटेल में समझा था। अब हम लोग नए ऑपरेशन multiplication के बारे में बात करेंगे। तो मान लेते हैं हमारे पास दो सिचुएशन है, ठीक है। ये जो आप पहला पिक्चर देख रहे हैं, यहाँ पे हमारे पास चार चार बनानाज का सेट है। कितना सेट है? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, ठीक है। तो अगर आपसे कोई बोले कि यहाँ पे कुल कितने बनानाज हैं, तो आप बताएँगे चार चार का सेट छः बार। उसको हम लोग इंग्लिश में लिखते हैं सिक्स टाइम्स फोर बनानाज, ठीक है। और इसी को हम लोग मैथमेटिकली लिखते हैं सिक्स टाइम्स फोर, ठीक है। उसी तरह से अगर हम यहाँ पे बात करें कि कुल कितनी किताबें हैं, तो अगर आप एक स्टैक देखें किताबों का तो उसमें एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः किताबें हैं और छः किताबों का टोटल कितना कॉपी है? एक, दो, तीन, चार। तो अगर आपको यहाँ पे ये बताना हो कि कुल कितनी किताबें हैं तो आप क्या बोलेंगे? चार टाइम छः किताबों का ग्रुप, ठीक है। और इसको हम लोग लिखेंगे फोर टाइम्स सिक्स बुक्स, यानी छह किताबें कितनी बार आई हैं? चार बार, ठीक है। और इसको मैथमेटिकल नोटेशन में हम लोग लिखेंगे फोर टाइम्स सिक्स बुक्स, ठीक है क्या। अब जब हम सिक्स टाइम फोर लिख रहे हैं तो ये टोटल कितना हुआ? तो सिक्स टाइम फोर को आप क्या बोलेंगे? चार कितनी बार? छह बार। तो आप यूँ लिखेंगे चार प्लस चार प्लस चार प्लस चार प्लस चार प्लस चार। तो चार देखें आपका छह बार हो गया, और अगर आप इसको ऐड करेंगे तो आएगा ट्वेंटी फोर, ठीक है। Similarly four time six books का क्या मतलब हुआ? यहाँ पे ट्वेंटी फोर बनानाज हैं। फोर टाइम सिक्स का क्या मतलब हुआ? छह आपको कितनी बार लिखना है? चार बार। तो आप six plus six plus six plus six लिखेंगे और ये कितना हुआ? ट्वेंटी फोर। तो यहाँ पे एक आप इंटरेस्टिंग बात ऑब्जर्व करें, चार चार का छह ग्रुप और यहाँ पे छह छह का चार ग्रुप, यानी six times four is equal to four times six. जो टोटल है, चार को आप छह बार रिपीट करें या फिर छह को चार बार रिपीट करें, दोनों तरह से जो टोटल है वो कितना रहा है? ट्वेंटी फोर, ठीक है।
हालाँकि ये दोनों अलग अलग टाइप के स्टैकिंग है। यहाँ पे छह स्थितियाँ हैं और वहाँ पे चार चार बनाना का ग्रुप रखा गया है। अगर आप इन बुक्स को भी बनाना माने तो यहाँ पे चार स्थितियाँ हैं जहाँ पे छः छः का ग्रुप रखा गया है। तो फिजिकली रियल लाइफ में ये दोनों सिचुएशन काफ़ी डिफरेंट हैं। चार चार का छः कलेक्शन और छः छः का चार कलेक्शन, ये दोनों बिल्कुल अलग चीज़ें हैं। लेकिन इन दोनों का जो product है न्यूमेरिकली वो सेम आता है। ठीक है, इसको विजुअलाइज करने का एक तरीका है, देखते हैं उसको। तो अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पे एक क्यूब्स का स्टैकिंग है। ठीक है, अब ये जो स्टैकिंग है इसको आप दो तरह से बना हुआ सोच सकते हैं। एक खड़ा स्टैकिंग इस तरह का, कितने? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। तो सात स्टैकिंग इस तरह से खड़ा खड़ा, और प्रत्येक स्टैकिंग में कितने क्यूब्स हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। तो छः क्यूब्स का वर्टिकल स्टैकिंग आप मान सकते हैं कितने? सात बार। ठीक है, तो टोटल इसमें क्यूब्स का संख्या हो जाएगा सेवन टाइम्स सिक्स क्यूब्स। ठीक है, आप इसी को हॉरिजॉन्टल यानी पड़े हुए कतारों से मिलके बना हुआ भी मान सकते हैं। ठीक है, और इस प्रकार की कितनी कतारें हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। तो हमारे पास छह कतारें हो गई। इनको अगर आप एक के ऊपर एक रखेंगे तो यही चीज मिलेगा। ठीक है, और प्रत्येक कतार में कितने क्यूब्स हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। तो ठीक है, यानी सिक्स टाइम्स सात का ग्रुप है और कितनी बार रिपीट हुआ है? छह बार। तो सिक्स टाइम्स सेवन क्यूब्स, और दोनों सेम नंबर्स को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। ठीक है, तो multiplication का ये प्रॉपर्टी है जिसको हम लोग commutative property बोलते हैं। सेवन टाइम्स सिक्स लिखें या फिर आप सिक्स टाइम्स सेवन लिखें, दोनों का वैल्यू जो है सेम आएगा और वो कितना आएगा? Forty two. तो खैर इसे हम लोग multiplication बोलते हैं। जब हम थ्री टाइम्स फोर लिख रहे हैं, इसको हम लोग बोलेंगे multiplication of four, multiplication of four by three. ठीक है, और इसका मतलब क्या होगा? चार तीन बार, four plus four plus four, that is twelve. अगर हम लिखते हैं थ्री टाइम्स नाइन, इसका मतलब नाइन जो है वो तीन बार आ रहा है।
Nine plus nine plus nine, that is twenty seven. ठीक है क्या? अगर आप फोर टाइम्स फाइव लिख रहे हैं, इसका मतलब फाइव चार बार आ रहा है, five plus five plus five plus five, अगर आप इसको ऐड करेंगे तो आपको मिलता है ट्वेंटी। ठीक है, तो <clears throat> ये multiplication है। तो multiplication क्या हुआ? एक बहुत simple definition, multiplication is repeated addition. अगर एक ही प्रकार का ग्रुप कई बार रिपीट हो रहा हो तो टोटल नंबर निकालने के लिए हम लोग multiplication का यूज करते हैं। ठीक है, अब सवाल ये उठता है कि फोर टाइम्स फाइव निकालने के लिए आप कर क्या रहे हैं? आप ऐड ही तो कर रहे हैं। तो इससे हमारी जिंदगी आसान तो नहीं हुई। थ्री टाइम्स नाइन निकालना है तो आप ऐड ही तो कर रहे हैं, तो ये तो एक तरह से केवल एक सिंबल हुआ। तो बिल्कुल सही बात है कि जब छोटे-छोटे नंबर होंगे तो उनके, उनको मल्टीप्लाई करने के लिए हमको बार-बार ऐड करना पड़ेगा। लेकिन आप इमेजिन करें जब संख्याएँ बड़ी हो जाएं, ठीक है, जब संख्या बड़ी हो जाएगी, जैसे 135 टाइम्स 67, अब अगर आपको कोई बोलेगा 67 प्लस 67 प्लस 67, इस तरह से आप 135 बार ऐड करें तो ये बहुत टाइम कंज्यूमिंग हो जाएगा और ये बिल्कुल भी प्रैक्टिकल नहीं है। हम्म, तो हमें कोई ना कोई तरीका निकालना होगा जिससे हम 135 और 67 को मल्टीप्लाई कर सकें। आप इस तरह से तो ऐड कतई नहीं कर सकते क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, ठीक है, और बहुत बोरिंग और एकदम ही प्रैक्टिकल नहीं है। तो अब हम लोग कुछ बात कर लेते हैं properties के बारे में। सबसे पहला प्रॉपर्टी तो हमने ये बात किया जिसको हम लोग बोलते हैं commutative, commutative property. इसका मतलब कुछ नहीं होता है, सिंपल बिल्कुल। अगर आप सिक्स क्रॉस एट लिख रहे हैं या फिर एट टाइम्स सिक्स लिखें, दोनों का आंसर सेम आता है, दैट इज फोर्टी एट. यदि आप फाइव टाइम्स नाइन लिखें या फिर नाइन टाइम्स फाइव लिखें, दोनों ही केसेज में आपका आंसर आएगा फोर्टी फाइव। ठीक, अगर आप फोर टाइम्स ट्वेल्व लिखें या फिर ट्वेल्व टाइम्स फोर लिखें, दोनों ही केस में आंसर आएगा फोर्टी एट। ठीक, ये हमारी ज़िंदगी काफ़ी आसान कर देता है। ये जो प्रॉपर्टी है देखने में बड़ा सिंपल लग रहा होगा, six times eight equal to eight times six. लेकिन कंसिडर करें कि कोई एक गांव है, एक विलेज है, ठीक है, यहाँ पे टोटल 135 फैमिलीज हैं, 135 फैमिलीज, ठीक, और यहाँ पे सभी घरों में तीन तीन वोट्स हैं, ठीक है, वोटिंग होने वाला है और प्रत्येक घर में टोटल कितने वोट हैं? तीन वोट, ठीक। तो अगर आपको टोटल नंबर ऑफ वोट्स निकालना है, टोटल नंबर ऑफ वोट्स, तो आप क्या करेंगे? तीन वोट आ रहे हैं और कितनी बार? 135 बार, ये सिचुएशन है। तो उसको आप कैसे लिखेंगे? 135 टाइम्स थ्री वोट्स, ठीक है क्या? अब ये जो है निकालना बड़ा दुष्कर काम है। तीन प्लस तीन प्लस तीन, इस तरह से आपको 135 बार करना पड़ेगा। ये बिल्कुल भी फिजिबल नहीं है हमारे लिए, ठीक है। तो हम क्या कर सकते हैं, इस commutative property का यूज करके 135 टाइम्स थ्री लिखने के बजाय हम लिख सकते हैं थ्री टाइम्स 135। आप इन बातों पे गौर करें, सिचुएशन बिल्कुल अलग है। यहाँ पे हमारा वास्तविक सिचुएशन क्या है? 135 टाइम्स थ्री, मतलब तीन तीन वोट्स हैं पर एक प्रत्येक घर में, ठीक है। कितनी बार? 135 बार। सिचुएशन ये है, ठीक है। और अगर हम थ्री टाइम्स 135 लिखते हैं, इसका क्या मतलब हुआ? 135 का कोई ग्रुप है जो तीन बार रिपीट हो रहा है, ठीक है। सिचुएशन दोनों बिल्कुल अलग अलग हैं, लेकिन फॉर्चुनेटली फॉर अस, हमारे लिए ये अच्छी बात है कि 135 टाइम्स थ्री या फिर थ्री टाइम्स 135 दोनों ही न्यूमेरिकली सेम होते हैं, ठीक है। उनका संख्या जो है वो सेम आ रहा है। इसको हमने पीछे एग्जाम्पल से देख लिया। जैसे चार हैं, चार चार का अगर हम ग्रुप बनाएं, तीन ग्रुप हमने बनाया, तो आप इसको इस तरह के स्टैकिंग से समझ सकते हैं। तो आप देखेंगे एक दो तीन चार, चार स्टैकिंग बना कितने का? तीन का। और यदि आप इस तरह से स्टैकिंग बनाएंगे तो एक दो तीन स्टैकिंग बना और कितने का? चार का। तो सेम नंबर्स को रिप्रेजेंट करता है। अब हमारे लिए इसको सॉल्व कर पाना आसान है, क्योंकि 135 को हमें कितनी बार ऐड करना है? तीन बार। 135 प्लस 135 प्लस 135, और इसको अगर आप निकालेंगे तो बहुत सिंपली आ जाएगा 135 135, ऐड करेंगे तो 270 आएगा। फिर इसमें हम लोग 135 ऐड कर देंगे तो आएगा 5 7 and 3 10, 1 will carry 1 and 2 3, 3 and 1 4, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा? 405। तो आप देख सकते हैं कितना कमाल का ये प्रॉपर्टी है, commutative property, ठीक है। इससे हमारा जो कैलकुलेशन है, जो रिपीटेड एडिशन है, वो आसान हो जाता है। हमारे कन्वीनियंस के अनुसार हम 135 टाइम्स 3 को 3 टाइम्स 135 लिख सकते हैं, ठीक है।
तो अभी हमने पढ़ा था six times eight is equal to eight times six. अब हम लोग जो दूसरा प्रॉपर्टी बात करेंगे वो देखेंगे हम लोग। अगर हम three times four times five लिखें, अभी हमने सिर्फ दो नंबर का multiplication सीखा है तो हम फोर टाइम्स फाइव कर रहे हैं और उसके बाद उसको थ्री से मल्टीप्लाई कर रहे हैं। या फिर आप four times three times five लिखें, या फिर आप five times three times four लिखें, ये तीनों इक्वल आते हैं, ठीक है। तो four times five is twenty, twenty times three is sixty. Similarly five times three is fifteen and four times fifteen is sixty, three times four is twelve and five times twelve is sixty. तो ये भी एक प्रॉपर्टी है कि आप नंबर को देखें तीन चार पाँच या फिर चार तीन पाँच किसी भी ऑर्डर में मल्टीप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अब यानी ब्रैकेट आप कहीं भी लगा सकते हैं। तो अगर तीन या तीन से अधिक चीजों को मल्टीप्लाई करना हो तो आप नंबर्स को इधर उधर काफी आसानी से कर सकते हैं और ये फिर से हमारे लिए बड़ा कन्वीनियंट होगा कैलकुलेशन करते वक्त, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे देखें, ये क्यूब है हमारे पास, एक बड़ा सा हमने क्यूबाइड बनाया है छोटे छोटे क्यूब्स के साथ, ठीक है। आप इसको तीन तरीके से सोच सकते हैं। आप इस तरह से मिलके बना हुआ सोच सकते हैं, तीन स्टैकिंग है हमारे पास, तीनों स्टैकिंग को अगर आप चिपका देंगे तो बिल्कुल यही बन जाएगा। या फिर आप इस तरह से बना हुआ सोच सकते हैं, आपके पास चार स्टैकिंग है इस तरह का, चारों को अगर आप चिपका दें तो बिल्कुल यही बनेगा। या फिर आप इस तरह से सोच सकते हैं, हमारे पास एक दो तीन चार पाँच छः स्टैकिंग है, सॉरी छः स्टैकिंग है, तो छः स्टैकिंग को अगर आप इस तरह से चिपका दें तो बिल्कुल यही बॉक्स बन के तैयार हो जाएगा, ठीक है। तो आइए बात करते हैं इसमें, तो जितने क्यूब्स इसमें हैं उतने ही क्यूब्स इसमें हैं, जितने इसमें क्यूब्स हैं उतने ही क्यूब्स इसमें हैं, और जितने इसमें क्यूब्स हैं उतने ही क्यूब्स इसमें हैं। मतलब इस फिगर में, इस फिगर में और इस फिगर में जो क्यूब्स की संख्या है वो सेम है। क्यों? क्योंकि इन तीनों से मिलके यही आपका क्यूब तैयार होगा, ठीक है। तो इसमें क्यूब्स का काउंटिंग करें हम, तो यदि फिगर वन में हम क्यूब्स का काउंटिंग करें तो हमारे पास देखें कितने स्टैकिंग है, एक दो तीन चार पाँच छः, छः स्टैकिंग है, तो सिक्स टाइम्स ये जो एक स्टैकिंग है इसमें कितने क्यूब्स हैं, अगर आप इसको देखें तो एक दो तीन और फिर इधर से एक दो तीन चार, ठीक है। तो ये कितने का हुआ, थ्री टाइम्स फोर, नहीं क्या? एक, दो, तीन, तीन टाइम्स और एक कतार जो है उसमें चार है, तो थ्री टाइम्स फोर का ये स्टैकिंग है और ये खुद कितनी बार रिपीट हो रहा है? सिक्स टाइम्स, ठीक है। अगर आप फिगर टू का बात करें, ये वन है और ये टू है, तो टू में देखें हमारे पास टोटल इस प्रकार की कितनी परतें हैं, एक, दो, तीन, तीन परत है हमारे पास, ठीक है। तो total number of cubes three times और एक परत में कितने क्यूब हैं अगर आप देखेंगे तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ऊपर से आएँगे तो एक, दो, तीन, चार, ठीक है। तो छः, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः कतारें हैं हमारे पास चार चार क्यूब्स की, तो सिक्स टाइम्स फोर। और यदि आप फिगर थ्री में जाएँगे, फिगर थ्री में अगर आप देखें तो आपके पास चार स्टैकिंग है, एक, ये दो, ये तीन और ये चार। तो टोटल नंबर ऑफ क्यूब्स कैसे निकालेंगे, फोर टाइम्स। और यदि आप एक स्टैकिंग देखें तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, एक, दो, तीन, तो कितने हैं, थ्री टाइम्स कितने का एक एक कतार है, छः छः का, तो थ्री टाइम्स सिक्स, ठीक है क्या। तो अगर आप देखें तो ये तीनों ही चीजें सेम नंबर को रिप्रेजेंट कर रही हैं, यानी six times three times four equal to three times six times four equal to four times three times six. और अगर आप किसी भी तरह से करें तो आपका आंसर आएगा सेवेंटी टू, ठीक है क्या। तो ये बेसिक दो प्रॉपर्टीज हमने पढ़ा, एक तो आप लिख सकते हैं थ्री क्रॉस फोर, अगर आप लिखना चाहते हैं तो आप उसी को फोर टाइम्स थ्री भी लिख सकते हैं, पहला। और दूसरा, अगर आप three times four times five लिख रहे हैं, इसको आप कुछ भी लिख सकते हैं, four times three times five, मतलब आप नंबर को किसी भी ऑर्डर में लिख के मल्टीप्लाई करें आपका आंसर बिल्कुल सेम आएगा। सिचुएशन भले ही अलग-अलग हो लेकिन जो टोटल है वो सेम आएगा, ठीक है क्या। तो ये दो प्रॉपर्टी है multiplication का, इसको आप याद रखें, ये हम आगे multiplication में बहुत सहायक सिद्ध होंगे, multiplication में बहुत सहायक सिद्ध होंगे।